काऊ खाने माना ही तितुर बताई। मतलब एक आदमी का मन हुआ वो कौवा खाए और उसने उसको तीतर बता के खा लिया। तो जिन्होंने विरोध करना उनके पास कुछ ना कुछ रहेगा। और चुनाव आ रहे हैं, मडू फोके लफी देखो।
की जनता से पूछा तो उन्होंने कहा कि इच्छा शक्ति की कमी है, डबल इंजन की सरकार है, लेकिन शायद कांग्रेस के विधायक बेहतर कर सकते थे और कोरोना काल में जनता की मदद कर सकते थे, लेकिन वो मिस्टर इंडिया बन गए, नजर ही नहीं आए।
ये जिसने भी बोला हो सकता है बीजेपी के कार्यकर्ता हूँ। की डेथ हुई, मेरी वाइफ की सिस्टर की डेथ हुई, लेकिन मैं उसके बाद भी लगातार लोगों के बीच में था। अब हाँ, जिनके ऊपर मोदी जी का चश्मा है या भाजपा का चश्मा, वो तो उल्टा ही बोलेंगे। सरकार की तरफ से तो सारे विपक्ष के विधायकों के साथ अन्यायपूर्ण व्यवहार हुआ है। मुख्यमंत्री के स्टिंग ऑपरेशन, उनके जो ओएसडी को सात लाख रुपए लेते हुए जो स्टिंग हुआ था, उसकी फाइल्स देने से लेके पीडी तक हाउस में देने का काम करण मेहरा ने उठाया।
आम जनता ये मानती है कि केंद्र सरकार ने आपको सहयोग दिया है और दूध किसी और ने पकाया और मलाई आप खा रहे हैं।
जो अंधभक्ति में लिप्त है उनको ये नहीं दिख रहा कि जो गैस हम चार सौ रुपये में छोड़ के गए तो हज़ार रुपये में भी गाँव वालों को उपलब्ध नहीं है।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का प्रतिपक्ष संवाद पर। मैं हूं आपके साथ मेघना सचदेवा। हमारी विधानसभाओं की चुनावी यात्रा लगातार चल रही है और फिलहाल हम लोग रानीखेत विधानसभा पहुंचे हुए हैं। यहाँ पर तमाम जगहों पर जनता से उनकी राय जानने के बाद कि आखिर 2022 में किसको अपने नेता के तौर पर वो देखना चाहते हैं, वर्तमान विधायक से आखिर उनकी नाराजगी है या फिर वो संतुष्ट हैं। हम पहुंचे हैं यहाँ के वर्तमान विधायक से मुलाकात करने। करण माहरा हमारे साथ मौजूद हैं। सर, स्वागत है आपका प्रतिपक्ष संवाद पर।
नमस्कार, धन्यवाद।
आ, सर, हम लोगों ने कई जगहों पर जाकर लोगों से बातचीत की, जानने की कोशिश की कि आप उनके लिए कितना काम कर रहे हैं। मिक्स्ड रिजल्ट सामने आया है, कुछ लोग खुश हैं, कुछ लोग नाखुश हैं, लेकिन पहले आपसे जानना चाहती हूँ ऐसे कौन से मुद्दे हैं जिनको लगता है लेकर कि 2022 में भी जनता आप ही को वोट करेगी अगर आप खड़े होते हैं फिर से इलेक्शन में।
देखिए, अनेकों कार्य जो है एमएलए लेड से किए हैं। सरकार की तरफ से तो सारे विपक्ष के विधायकों के साथ अन्यायपूर्ण व्यवहार हुआ है। हम लोगों के क्षेत्र में राज्य सेक्टर से जो सड़कें हरीश रावत जी के समय में स्वीकृत थी, केवल उन्हीं में कुछ काम आगे बढ़ा है। नया कुछ हमको इन पाँच साल में नहीं मिला अपनी ओर से। लेकिन विधायक निधि से आज तक विधायक लोग खड़ंजे और सीसी बनाते रहे हैं। मैंने लगभग नब्बे ऐसे गाँव या तोक हैं जिनको सड़कों से जोड़ने का काम विधायक निधि से किया है और ये पहली बार हुआ है। उसके अलावा हमने ट्यूबवेल्स लगाए हैं, कुछ गाँव में पेयजल योजनाएं बनाई हैं और अकेला ऐसा मेरा विधानसभा है जिसमें कोई भी प्राइमरी स्कूल आज ऐसा नहीं है जिसमें फर्नीचर नहीं है। सारे प्राइमरी स्कूल आज फर्नीचर युक्त हैं। वो मेरी पहली पहल थी। रानीखेत डिग्री कॉलेज को चार नए सब्जेक्ट्स दिलवाए, M S C zoology, M S C botany, M com और एम ए आर्ट्स। ये पहले नहीं थे, इनके हमेशा लगातार मांग थी। उसके अलावा भतरौज खान डिग्री कॉलेज को भूमि दिलवा दी, डिग्री कॉलेज खुलवाया हमने पिछली गवर्नमेंट में, और इस समय भूमि के लिए, भूमि के साथ साथ कॉलेज की बिल्डिंग के लिए हम पैसा आवंटित करा चुके हैं। भिकियासैंण में डिग्री कॉलेज में भी कई काम हैं। पहले भी दो करोड़ रुपया मैंने दिलवाया था जब रावत जी की सरकार थी, उस समय बिल्डिंग बनी और इस समय भी हम उसके अनेकों आगे को उनको बढ़ाने का काम कर रहे हैं। ऐसे अनेकों काम हैं जिनको लेकर लोगों में माहौल बना हुआ है और पूर्ववर्ती विधायकों के से जब तुलनात्मक लोग वो करते हैं तो उसमें मुझे एज मिलती है, लोग पसंद भी कर रहे हैं। आपका ठीक है, आप लोग गए हैं क्योंकि मीडिया की अपनी एक सीमाएँ हैं, आप लोग शहरी क्षेत्रों में या दुकानों तक आप लोग गए हैं, मैं गाँव में हूँ, इंटीरियर में हूँ और लोगों का काफ़ी अच्छा रुझान और सहयोग मुझे प्राप्त हो रहा है।
सर, आपने पहले तो मेरे पहले सवाल का जो जवाब दिया है उसमें आपने ये कहा कि जो विपक्ष के नेता हैं, जो विपक्ष के विधायक हैं, उनके साथ जो है गलत व्यवहार एक तरह से हो रहा है। पहले मेरा सवाल यही था कि आपके मुद्दे क्या हैं जिन पर आपने काम किया, और पहले ही आपने बता दिया कि सरकार ने आपके साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया, जिसके चलते शायद आप वो काम नहीं कर पाए जिसकी इच्छा शक्ति आपकी थी। लेकिन यही सवाल जब हमने तमाम जगहों की जनता से पूछा तो उन्होंने कहा कि इच्छा शक्ति की कमी है, डबल इंजन की सरकार है, लेकिन शायद कांग्रेस के विधायक बेहतर कर सकते थे और कोरोना काल में जनता की मदद कर सकते थे, लेकिन वो मिस्टर इंडिया बन गए, नजर ही नहीं आए। इस पर क्या कहेंगे?
देखिए, मैं लगातार क्षेत्र में था, ये जिसने भी बोला हो सकता है बीजेपी के कार्यकर्ता हूँ। जिस विधानसभा को सरकार ने ऑक्सीजन की मदद नहीं करी तो मैंने 50 लाख रुपए से भिकियासैंण में ऑक्सीजन प्लांट इस्टेब्लिश किया है। उसके अलावा वहाँ मैंने मैं ये अल्ट्रासाउंड मशीन दिलवाई, रानीखेत हॉस्पिटल को 40 लाख रुपए की हाईटेक एंबुलेंस दिलवाई, एक्सरे मशीन नहीं थी वो दिलवाई, खून की जांच के लिए पिछले 20 साल से कोई नई मशीन नहीं आई थी वो नई मशीन दिलवाई, सेट्स डेवलप किए। तो ये कहना, और मैंने स्वयं करीब करीब 18 से 20 लाख रुपए का राशन और अन्य सामग्री क्षेत्र में वितरित किया, स्वयं किया अपने हाथों से। उसके अलावा अगर आप देखें कि जिस समय कोरोना काल था, मैं स्वयं कोरोना से ग्रसित रहा, लेकिन मैंने लोगों के बीच में जाना नहीं छोड़ा। मैं जैसे ही ठीक हुआ, उससे पहले भी था, इसीलिए मुझे कोरोना हुआ, और जैसे ही मैं कोरोना से वापस बच के आया, मैंने मेरे भाई की डेथ हुई, मेरी वाइफ की सिस्टर की डेथ हुई, लेकिन मैं उसके बाद भी लगातार लोगों के बीच में था। अब हाँ, जिनके ऊपर मोदी जी का चश्मा है या भाजपा का चश्मा, वो तो उल्टा ही बोलेंगे, लेकिन ये उनको समझना चाहिए जिसके अपने घर में अपने भाई की मृत्यु भी हो, वो आदमी अस्पताल से आने के बाद लगातार फिर क्षेत्र में है। अब ये तो कोई भी कुछ भी कह सकता है। और रही अन्य किस्म के बाद मेरे को भी पूछना है, भाई डबल इंजन की सरकार है, हाउस में मैक्सिमम जितने मुद्दे जो सर, सरोकारों से जुड़े हुए हैं, चाहे वो जिला विकास प्राधिकरण का मामला हो जिसमें लोगों के मकान नहीं बने थे वो करण मेहरा ने उठाया, एन एस सेवेंटी फोर का मामला करण मेहरा ने उठाया, हाउस में आर्बिट्रेशन का मामला करण मेहरा ने उठाया, भर्ती घोटाले का मामला करण मेहरा ने उठाया, तराई बीज निगम का मामला करण मेहरा ने उठाया, मुख्यमंत्री के स्टिंग ऑपरेशन उनके जो ओएसडी को सात लाख रुपए लेते हुए जो स्टिंग हुआ था उसकी फाइल्स देने से लेके पीडी तक हाउस में देने का काम करण मेहरा ने उठाया, पुलिस पे ग्रेड का मामला करण मेहरा ने उठाया, पुरानी पेंशन बहाली का मुद्दा करण मेहरा ने उठाया। तो जितने ज्वलंत मुद्दे थे पब्लिक से जुड़े हुए, वो कौन सा ऐसा मुद्दा है जो आपके प्रतिनिधि ने नहीं उठाया, ये मुझे उन लोगों से पूछना है जिनने आपको ये जवाब दिए हैं। मेरी तरफ से लगातार सदन में चाहे अस्पतालों के डॉक्टर्स की मांग हो, टीचर्स की मांग हो, चाहे वो नियुक्तियों को लेकर मांग हो, मैं लगातार लड़ते रहा हूँ और समाचार एजेंसीज ने, पत्रकारों ने लगातार उनको छापा है। अब जिनने चश्मा पहना है और भक्ति का, उनके लिए मैं कुछ नहीं कर सकता।
सर, आपने अभी अल्ट्रासाउंड मशीन का जिक्र किया, इसी के साथ आपने ऑक्सीजन प्लांट का जिक्र किया। आम जनता ये मानती है कि केंद्र सरकार ने आपको सहयोग दिया है और दूध किसी और ने पकाया और मलाई आप खा रहे हैं, ऐसा आम जनता कहती है, हम नहीं कहते।
देखिए, ऑक्सीजन प्लांट मैंने एमएलए लेट से लगाया, जबकि अन्य जगहों में जो ऑक्सीजन प्लांट लगे हैं वो सरकार ने लगाए। तो ये खुद समझा जा सकता है। भाई विधायक निधि थी, मैं उसे सड़कें भी काटता, हो सकता था किसी को आपदा में नुकसान हो उसकी मैं दीवार बनाता, हो सकता मैं गाँव का कोई रास्ता बनाता, लेकिन मेरे लिए लोगों का जीवन पहले था राजनीति से पहले। इसलिए मैंने 50 लाख रुपए इकट्ठे एक अस्पताल को देने का काम किया। ऐसा अन्य जगह आपको देखने को कम ही देखने को मिलेगा कि विधायक एक अस्पताल में 50 लाख दे, मुझे पता है वो वोट में कन्वर्ट नहीं होगा, लेकिन मेरे लिए अगर मैं उससे पाँच लोगों की भी ज़िंदगी बचाऊंगा तो मेरे लिए ये वर्थ है कि मैंने कुछ किया। तो मुझे, मेरे को सेल्फ सेटिस्फेक्शन है। मैं फिर कह रहा हूँ, जो अंधभक्ति में लिप्त है उनको ये नहीं दिख रहा कि जो गैस हम चार सौ रुपये में छोड़ के गए तो हज़ार रुपये में भी गांव वालों को उपलब्ध नहीं है। उनको ये नहीं दिख रहा है जो कड़वा तेल हम सत्तर रुपये में छोड़ के गए थे आज दो सौ रुपये से ऊपर है, लोगों को दिवाली मनानी मुश्किल हो गई। और जिसने देखिए विरोध करना है वो कुछ ना कुछ बोलेगा। हमारे यहाँ पहाड़ी में कहावत है, शायद आपके समझ में आए ना आए मुझे पता नहीं, हमारे यहाँ कहते हैं काऊ खाने मनाई तितुर बताई, मतलब एक आदमी का मन हुआ वो कौवा खाए और उसने उसको तीतर बता के खा लिया। तो जिन्होंने विरोध करना है उनके पास कुछ ना कुछ रहेगा। और चुनाव आ रहे हैं, मडू फोके लफी देखो, पता चलेगा कि कौन कितने गहरे पानी में। अगर मैंने काम किया होगा सच निष्ठा से तो आम पब्लिक मेरे संग है। मैं ये ज़रूर मानता हूँ जो नेता टाइप के लोग हैं वो मेरे साथ नहीं है, लेकिन जो आम जनमानस है, जो माँ को अपनी रसोई में दिक्कत हो रही वो मेरे साथ खड़ी है, जिनके बच्चों के लिए मैंने फर्नीचर उपलब्ध कराया वो मेरे साथ हैं, जिनके लिए मैंने पानी की व्यवस्था की है, जिन गाँवों में महिलाएं प्रसूति के टाइम पे मर जाती थी, नहीं आ पाती थी, उनको डोली से ऊपर लाना पड़ता था, जिन गाँवों में वो सड़कें गई हैं जिनसे वो अस्पताल तक मरीज को ला रहे, उन गाँवों का सहयोग मेरे को प्राप्त है, इसलिए मेरे को कोई चिंता की बात नहीं है।
चलिए सर, ये आपने बहुत अच्छी बात कही कि जो लोग आपके साथ हैं वो आगे भी आपका सहयोग करेंगे। रानीखेत जो है वो डेवलप्ड लगता है, लगता है कि यहाँ पर कुछ काम हुआ है, सड़कें अच्छी है, यहाँ पर लगता है कि आपने वाकई काम किया है। लेकिन जब हम भिकियासैंण गए, टानी गए और ऐसी जगहों पर गए जहां पर हमें लगा कि काम नहीं हुआ है, सड़कें वहां पर टूटी हुई थी, वहां गड्ढे थे, वहां पर लोगों का पंद्रह दिन पहले उनका कहना है कि यहाँ पर गड्ढे भरने के लिए कोई आया था और आज आप हालात देखिए गड्ढों के क्या हालात हो रहे हैं। उन जगहों के जो लोग हैं उनको ये लगता है कि आपने उनके साथ सौतेला व्यवहार किया है। रानीखेत में आप रहते हैं इसलिए आप यहाँ की जनता की बात सुनते हैं, यहाँ के लोगों की बात सुनते हैं, लेकिन वहाँ की जनता को आखिर आप क्यों पीछे छोड़ देते हैं, उनके मुद्दों को तरजीह क्यों नहीं दी जाती, ये सवाल उन्हीं का है।
देखिए, आज भी वहाँ जितनी सड़कें कट रही हैं वो सब हमने हरीश रावत जी के टाइम में कराई, पहली बात। वहाँ का नवोदय कांग्रेस का दिया हुआ है, डिग्री कॉलेज कांग्रेस का दिया गया है, तहसील कांग्रेस ने दी है, वहाँ का अस्पताल कांग्रेस ने दिया है। और जो जो आप टानी के आसपास की बात करें, वहाँ एक हमने पॉलिटेक्निक भी खुलवाया था जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने बंद कर दिया। तो आखिर मेरी तरफ से कहाँ देखी हुई?
जो लोग ये प्रश्न कर रहे हैं उनको सरकार से करना चाहिए। विधायक निधि से आप सड़क भी बना दें, गड्ढे भी भर दें, स्कूलों को फर्नीचर भी दे दें, कॉलेज को फर्नीचर दे दें, कॉलेज में कंप्यूटर्स भी दे दें, सारे काम विधायक निधि से नहीं हो सकते। सरकार जब तक बजट नहीं देगी तो कैसे होगा? और सौतेला व्यवहार जिस बीजेपी ने किया है, लोगों को प्रश्न उनके प्रतिनिधियों से भी करना चाहिए। आखिर जो लोग बीजेपी के लिए वोट मांगने आए उनसे भी प्रश्न होने चाहिए। और स्थानीय सांसद क्या कर रहे हैं? डबल इंजन की सरकार की बात करते हैं, सांसद का कहीं मुझे एक रुपये का काम नहीं दिखाई देता पूरी विधानसभा में। सांसद के द्वारा कोई प्रश्न या कोई नई चीज़ हमारे यहाँ स्वीकृत करते हुए नहीं दिखाई दी, दी जाती। तो आखिर जो लोग मेरे से प्रश्न करें उनको अपने सांसद से भी पूछना चाहिए कि सात साल आपको यहाँ लगातार सांसद होते हो गए, आप भारतीय जनता पार्टी के हो, आपकी केंद्र में सरकार है, राज्य में आपकी सरकार, आखिर आप क्या कर रहे हैं? तो ये मैं वही बोल रहा हूँ ना, आप लोग जिनसे मिले हैं वो नेता टाइप के लोग हैं और वो घुमा फिरा के आरोप मेरे ऊपर मढ़ते हैं, जबकि हकीकत यह है कि रानीखेत क्योंकि देखिए टाउनशिप है, कैंटोनमेंट एरिया है और ये पहले से ब्रिटिश टाइम की एक टाउन है, तो यहाँ पहले से डेवलपमेंट है, ये केवल करण मेहरा ने नहीं किया है। और ये क्योंकि टूरिज्म डेस्टिनेशन भी है, इस वजह से टूरिज्म विभाग से भी पैसा आता है, इसलिए यहाँ आपको लगता है कि सब कुछ ठीक है। लेकिन जो एक एम एल ए लेट से जो विधायक कर सकता है, वो मैं सारी चीज़ें कर रहा हूँ। जनता के जितने मुद्दे हैं उनको विधानसभा में उठाने के लिए मुझे भेजा गया, उन सबको मैं कर रहा हूँ। तो आखिर दोष केवल मेरा नहीं है। जिस सरकार से मैं विधानसभा में मांग कर रहा हूँ, अगर सरकार पूरी नहीं करे तो दोष सरकार के ऊपर भी जाता है। बाकी लड़ाई है, देखेंगे।
सर, अभी आपने कहा कि हम लोगों ने जिन लोगों से बात की वो शायद नेता प्रवृत्ति के होंगे। पहली बात तो प्रतिपक्ष संवाद एक मुहिम लेकर चलता है कि हम रैंडमली लोगों से बात करते हैं। विधानसभा में जाने का हमारा मकसद ये है कि हम जाने कि वहाँ की जनता के मुद्दे क्या हैं। आपके लिए जो अच्छा सामने आया वो भी हमारी रिपोर्ट में हम दिखाएँगे और जो लोगों ने असंतुष्टि जाहिर की है उसके सवाल मैं आपसे यहाँ पर आके पूछ ही रही हूँ। अभी आपने कहा कि बहुत सी ऐसी चीजें हैं जिसमें आपके साथ सौतेला व्यवहार हुआ क्योंकि आप विपक्ष के नेता हैं, आप विधानसभा में आए जरूर हैं लेकिन आप कांग्रेस के विधायक हैं। सर, ऐसे कम, कई मुद्दे हैं जिन पर शायद आप काम कर सकते थे। उसमें सबसे बड़ा मुद्दा यही है कि जनता के बीच जाकर जनता की सुनना, जनता से संवाद करना। कोरोना काल में आपका ये दावा है कि आप जनता के बीच गए, लेकिन हमने जहां-जहां लोगों से सवाल किया उनका यही कहना था कि आप जनता के बीच नहीं गए। और लगता है कि इसी का फायदा जो बीजेपी के कार्यकर्ता है वो उठा रहे हैं, वो लगातार सैनिटाइजर बांटते हुए नजर आए, वो मास्क बांटते हुए नजर आए। तो लगता है कि आपके लिए कहीं ना कहीं जो है वो नेगेटिव साबित हो सकता है आपका कोरोना काल में जनता के बीच ना जाना, जबकि कई नेता और कार्यकर्ता बीजेपी के मौका पाकर वहां पर चले गए।
देखिए, मैं लगातार कह रहा हूँ कि मैं लगातार क्षेत्र में था, जिसके कारण मुझे कोरोना हुआ। अगर मैं पब्लिक के बीच में नहीं जाता मुझे कोरोना कैसे होता? मैं उस दिन जिस दिन मैं कोरोना हुआ उसके तीन दिन पहले मैं गैरड़ क्षेत्र में था और मैं आ, सामने जैना से उतर के गैरड़ करते हुए 26 किलोमीटर उस दिन हम दिन भर में पैदल चले हैं, जब मुझे कोरोना घोषित हुआ उसके तीन दिन पहले।
और मैं लगातार अपने आंगनबाड़ी कार्यकर्ताएँ जहाँ जहाँ थी, जिस जिस क्षेत्र में बताया गया, मैं यहाँ तक कि मैं जो क्वारंटाइन सेंटर बने थे, मैं उनकी भी विज़िट कर रहा था और उसके वीडियोज़ जारी हुए हैं। मैं इसीलिए कह रहा हूँ, जिसको नहीं देखना है, सही चीज़ वो नहीं देखेगा। जिसने एक मन बना रखा कि मैं तो जी मानूँगा ही नहीं, तो उसको हम समझा नहीं सकते। लेकिन मैं आपके माध्यम से पब्लिक को बोलना चाहता हूँ कि अपनी याददाश्त को एक बार फिर से पीछे ले जाए। जो मेरे कोरोना टाइम में मेरे वीडियोज़ गए, उनको भी देखे कि मैं कहाँ कहाँ था। लगातार हमने सैनिटाइजर्स बांटे और गवर्नमेंट ने हमको कहा था विधायकों को कि एक करोड़ रुपया करीब वो खर्च करेंगे। और मेरे अगर आप विधायक निधि को देखें, सीडीओ से भी आप पता करें, मैं अकेला ऐसा विधायक हूँ जिसने दो करोड़ रुपए से ज़्यादा पैसा कोरोना में खर्च किया है। तो जेब से मास्क बांट देना या सैनिटाइजर्स बांट देना, ये सस्ती लोकप्रियता के काम है। हमने जनहित में जो सरकारी अस्पतालों के माध्यम से जो हमारे यहाँ तक कि मैंने और मेरे प्रमुख जी ने जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को जो आ, बिल्कुल बेसिक नीड्स थी उस समय, टेम्परेचर नापने की मशीनें, उनके लिए मास्क, उनके ग्लव्स, ये हमने निजी तौर पे अपने उपलब्ध कराए। सरकार ने एक या दो मशीनें भी नहीं दी थी और इतना बड़ा क्षेत्र है तो वो हमने खुद उपलब्ध कराए हैं। तो अब इन चीज़ों के लिए मैं एक एक आदमी को जाके बताऊँ ये संभव नहीं है, लेकिन ये आने वाले समय में सब चीज़ें सामने आएंगी। क्योंकि हम, हाँ, मैं अभी चुनाव मोड में नहीं था, मैं लगातार क्योंकि विधानसभाएं चल रही हैं, अन्य कामों में था, और दूसरा पक्ष जो है उसके तेरह लोग इस समय गांव-गांव घूम रहे हैं, तो वो माहौल बना रहे हैं, लोगों के दिमाग में चीज़ें डालें। जब मैं जाऊँगा मैं चीज़ों को साफ़ करूँगा और लोग दोबारा समझेंगे, मुझे पूरा भरोसा है।
सर 2002 के बाद से देखा जा रहा है कि एक बार यहाँ पर कांग्रेस का विधायक आता है, एक बार बीजेपी का विधायक आता है और आपका जो कंपटीशन है वो अजय भट्ट से रहा है। हालांकि पिछली बार आपने 2017 में इस सीट पर अपना कब्जा जमा लिया और उसके बाद से आप कह रहे हैं कि आपने लगातार काम करने की कोशिश की, कुछ बाधाएं ज़रूर आई लेकिन आपने कोशिश की है। अब क्या लगता है कि फिर से वही पैटर्न फॉलो होगा कि इस बार कांग्रेस की जगह बीजेपी आएगी, या वाकई अपने काम को लेकर आप इतना आश्वस्त हैं कि आपको जनता पसंद करेगी ही करेगी?
देखिए, मैं जहाँ भी जा रहा हूँ, मैंने आपको बोला जो कस्बे क्षेत्र हैं जहाँ थोड़ा सा रुझान बनता है या लोगों से इन्फ्लुएंस होते हैं, वो अलग चीज़ है। लेकिन मैं गांव के लोगों से लगातार टच में हूँ और मुझे पूरा भरोसा है। मैं बोला ना, नब्बे सड़कें काटी हैं, तो वो करीब करीब मेरे हिसाब से वो सत्तर से ज़्यादा बूथों को इफ़ेक्ट करते हैं, तो उसका इफ़ेक्ट भी है। लोग ये भी कहेंगे, जब आप ऐसी जगहों में जाएंगे जहाँ सरकारी सड़कें नहीं कटी हैं, जो मैंने काटी हैं, वहाँ लोग ये भी कह रहे हैं कि हमने आज तक सत्तर सालों से हम इन चीज़ों का इंतज़ार कर रहे थे। कोटाड़ की सड़क है, मयूँ की सड़क है, गैरड़ की सड़क है, उसके अलावा विशालकोट की सड़कें हैं। अगर आप भिकियासैंण क्षेत्र में तो टानी के नीचे एक सड़क बन रही है, उसके अलावा वहाँ एक स्टेट है जहाँ के लिए हमने चार किलोमीटर की सड़क काटी है, बमन चौना हमने सड़क काटी है, बासोट क्षेत्र में एक दो सड़कें हमने काटी हैं। तो ऐसा नहीं है कि कोई फ़र्क नहीं है। हाँ, ज़रूर आपको जिन लोग मिले होंगे उन लोगों ने कहा होगा, और चुनाव के टाइम में अच्छा भी है, और लोकतंत्र में जब तक लोग बोले ना काम नहीं हो रहा तब तक जो प्रतिनिधि है वो अवेयर नहीं होते हैं, और ये हमारे लिए अच्छा है, एक हेल्दी कंपटीशन है। लोगों, मेरे जितना काम किया है, मेरे पर जितनी क्षमताएं थी उसका मैंने बेहतर से बेहतर इस्तेमाल करने की कोशिश की। मैंने अन्य विधायकों की तरह खड़ंजे और सीसी के काम नहीं किए, मैंने लोगों को कनेक्टिविटी देने का काम किया। और मेरे लिए ये अच्छा है कि मेरे लोग कह रहे हैं कि काम और होना चाहिए, उनकी विकास की भूख शांत नहीं होनी चाहिए, और मैं और ज़्यादा मेहनत करने की कोशिश करूँगा। और ईश्वर से प्रार्थना कि इस बार कांग्रेस की गवर्नमेंट आए, मेरे को भी ताकत मिले, ताकि जो लोगों की ऐसी समस्या हैं जिनको चाहते हैं वो और जल्दी ठीक हो, उनको मैं दुरुस्त कर पाऊँ।
सर, एक आखिरी सवाल, अभी आपने शुरुआत से लेकर अंत तक एक बात को बहुत बार दोहराया कि जो विपक्ष के विधायक हैं उनके साथ सौतेला व्यवहार होता है, तो अगर एक बार फिर से आप चुने जाएंगे और देखते हैं किसकी सरकार आती है, अगर फिर से डबल इंजन की यही सरकार रही तो बार बार के जनता के सामने आप यही कहेंगे कि सौतेला व्यवहार हुआ इसीलिए काम नहीं हो पाया?
नहीं, काम बहुत हुए हैं, मैं ये नहीं कह रहा काम नहीं, मैं कह रहा हूँ ना, मैं अपने जो पाइपलाइन में काम है मैं उनको कराने में सक्सेसफुल रहा। सब्जेक्ट्स जिनकी मांग थी, अजय भट्ट भी, बच्ची सिंह रावत जी भी रहे, लेकिन वो नहीं कर पाए, वो मैंने कराए। और मैं अभी भी कह रहा हूँ कि मेरे को मेरी क्षमताएं हैं, मैं फिर चैलेंज कर रहा हूँ, इतनी सड़कें जितनी मैंने विधायक निधि से काटी हैं, सत्ता पक्ष के विधायकों ने सरकारी मदद से भी नहीं काटी होंगी। तो मुझे कोई डर नहीं है, लेकिन मैं ये चाहता हूँ सरकार आए तो मैं, क्योंकि दोनों बार मैं चुना गया, दोनों बार मैं विपक्ष में था, मैं ये चाहता हूँ इस बार गवर्नमेंट कांग्रेस की आ रही है, जो सर्वेज आए हैं, और मैं जीत के जाऊँ और मैं लोगों को वो चीज़ का भी स्वाद चखाऊँ कि एक विधायक, सत्ता पक्ष का विधायक किस तरीके से बड़े काम कर सकता है। हमारे यहाँ रोजगार पर कोई चीज़ नहीं हो पाई, उसका मुझे अफसोस है कि हम कोई इंजीनियरिंग कॉलेज, पॉलिटेक्निक, आईटीआई इस तरीके की कोई बड़ी चीज़ हम नहीं कर पाए जिससे मेरे यहाँ के युवाओं को रोज़गार मिल सके। और अगर गवर्नमेंट आती तो निश्चय निश्चय ही ये होता। और मेरा आगे भी है, अगर गवर्नमेंट आएगी तो मैं उन कामों को तवज्जो दूंगा। ये सड़क हैं, यह ये तो निरंतर चलते रहेंगे, ये चीज़ होंगी भी, और जहाँ आवश्यकता है हम समझते हैं उसको हम कहीं ना कहीं से कर लेंगे। लेकिन कोई इंजीनियरिंग कॉलेज हो, कोई टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स इस तरीके के हों, चाहे वो हमारे नर्सिंग ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स हों, ऐसी कोई चीज़ें हमारे यहाँ मैं लाने की मेरी इच्छा है ताकि मैं अपने यहाँ के युवाओं को रोज़गार की व्यवस्था कर सकूँ। उसके लिए मैं प्रयासबद्ध हूँ। तो उसके लिए मैं चाहूँगा कि गवर्नमेंट आए, मौका मिले तो मैं उस दिशा में कुछ काम कर पाऊँ।
चलिए सर, धन्यवाद आपका बहुत बहुत हमें वक्त देने के लिए। और करण माहरा जी ने साफ तौर पर कहा कि उनकी इच्छा शक्ति, हालांकि ये इच्छा शक्ति किस तरह से परिणाम में तब्दील होगी ये तो आने वाला वक्त बताएगा, क्योंकि जब जनता वोट डालेगी और परिणाम आएंगे तो साफ तौर पर पता लग जाएगा कि आखिर किसने कितना काम किया है। हमारा ये सफर लगातार यूं ही जारी रहेगा, जहां पर जनता की राय तो आपको हम बताते हैं, लेकिन नेताओं ने कितना काम किया है उनकी जुबानी ये भी लगातार आपको बताते हैं। फिलहाल के लिए मेरे साथ इतना ही। आप देखते रहिए प्रतिपक्ष संवाद। नमस्कार, धन्यवाद।